Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? मैं नायरा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। आज हम लोग केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा जुलाई 2019 का सेकेंड पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि आपका भाषा सेकेंड हिंदी है। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि आप लोगों के लिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों प्रश्न एक से आठ तक के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनिए। तो सबसे पहले गद्यांश को पढ़ लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस के आंसर देखते हैं। आज शिक्षा के क्षेत्र में भी बाजारीकरण हो जाने के कारण शिक्षा महंगी और गरीबों की पहुंच से बाहर हो चुकी है। एक ओर तो रुचि और उपयोगिता के अनुसार उपयुक्त शिक्षा पाने के लिए गरीबों के पास धन उपलब्ध नहीं है, तो वहीं जो संपन्न है उनके पास समय का अभाव है। ऐसे में ऑनलाइन शिक्षा व्यवस्था एक बेहतर विकल्प के तौर पर उभरी है। पिछले वर्ष के गरीब और स्कूल न जा सकने वाले बच्चों के लिए सरकार की ओर से प्रभावी कदम उठाते हुए ई शिक्षा व्यवस्था की शुरुआत करते हुए Swayam dot G O V dot in web portal की शुरुआत की गई है। इससे बच्चे ऑनलाइन शिक्षा पा सकेंगे और उन्हें किसी तरह का शुल्क नहीं देना होगा। इस पोर्टल की विशेषता यह है कि इसमें छात्र मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग सहित तमाम पाठ्यक्रमों की पढ़ाई घर बैठे कर सकेंगे। इससे छात्रों को घर बैठे ही सर्टिफिकेट और डिग्री भी हासिल होंगे, जो किसी भी विश्वविद्यालय में मान्य होंगे। ऑनलाइन एजुकेशन के प्रति लोगों का बढ़ता उत्साह देखकर कहा जा सकता है कि भारत में इसका भविष्य उज्जवल है। यही कारण है कि अब अधिकतर शिक्षण संस्थान इस आस्था को यानी इस व्यवस्था को अपना रहे हैं। पढ़ाई का बढ़ता खर्च और किसी भी प्रोफेशनल कोर्स की डिग्री प्राप्त करने के लिए कॉलेजों का चुनाव, प्रवेश परीक्षा और फिर एक साथ मोटी फीस चुकाना युवाओं की बढ़ती संख्या के लिए काफ़ी मुश्किल साबित हो रहा है। भारत में केवल 12% छात्रों को विश्वविद्यालय में प्रवेश मिलता है। ऐसे में ऑनलाइन शिक्षा देने वाली कंपनियों के लिए भारत एक बहुत बड़ा बाजार बन गया है। आज एक दूसरे का यानी देखिए आज एक दूसरे का समझने जानने की जिज्ञासा भी लोगों में बढ़ती हुई देखी जा रही है, यानी देखी जाती है। ऐसे में किसी देश की भाषा सीखना अवश्य हो जाता है, क्योंकि भाषा सीखने में उस देश की संस्कृति तथा अन्य बातें समझी जा सकती हैं। इसलिए भारत के प्रति भी रुचि बढ़ी है और हिंदी सीखने की मांग भी बढ़ी है। यह भारत के लिए, विशेषकर हिंदी भाषा के लिए शुभ संकेत है। अब देखिए हम लोगों ने गद्यांश को पढ़ लिया है, अब इसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन है उनके आंसर देखेंगे। भारत में ऑनलाइन शिक्षा में निरंतर रुचि बढ़ने का उपयुक्त कारण नहीं है, ये देखना है, इसमें नहीं है। तो अधिकतर शिक्षण संस्थान ऑनलाइन व्यवस्था अपना रहे हैं, महंगी होने के कारण पढ़ाई में खर्च बढ़ता जा रहा है। विश्व के अनेक देशों की भारत में रुचि बढ़ रही है, अधिकतर छात्रों को विश्वविद्यालय में प्रवेश नहीं मिलता है। तो गद्यांश के अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाएगा, यानी कि विश्व में अनेक देशों की भारत में रुचि बढ़ रही है, ये आपका नेगेटिव हो जाता है और नेगेटिव का भाई नेगेटिव हो जाता है। इसलिए देखिए गद्यांश में इस तरीके का कुछ भी नहीं आया है कि ऑनलाइन शिक्षा में निरंतर रुचि बढ़ने का उपयुक्त कारण नहीं है कि विश्व में अनेक देशों की भारत में रुचि बढ़ रही है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन है, भारत ऑनलाइन शिक्षा देने वाली कंपनियों के लिए बहुत बड़ा बाजार बन गया है, क्योंकि आज एक दूसरे को समझने की जिज्ञासा बढ़ी है। ऑनलाइन शिक्षा पाने का फैशन युवक युवतियों को आकर्षित करता है। लोगों को कोई कष्ट उठाए बिना डिग्री मिल जाती है। अधिकांश युवक किन्हीं कारणों से विश्वविद्यालय शिक्षा से वंचित रह जाते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाता है, यानी भारत ऑनलाइन शिक्षा देने वाली कंपनियों के लिए बहुत बड़ा बाजार बन गया है, क्योंकि अधिकांश युवक किन्हीं कारणों से विश्वविद्यालय शिक्षा से वंचित रह जाते हैं। तो आपका डी ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, गद्यांश में प्रयुक्त निम्नलिखित वाक्य को चार भागों में बांटा गया है, जिनमें से किसी एक भाग में अशुद्धि है। अशुद्ध भाग को पहचान कर चिन्हित कीजिए। देखिए फर्स्ट है आज एक दूसरे को, सेकंड है समझने जानने की जिज्ञासा भी, थर्ड है लोगों में बढ़ी हुई और फोर है देखी जाती है। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है वो आपका देखिए कौन सा हो जाता है, आपका डी हो जाता है, जिसमें फर्स्ट है आज एक दूसरे को, और यहाँ पे क्या होना चाहिए, आज एक दूसरे का होना चाहिए। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। और फर्स्ट ऑप्शन है किसमें, तो डी में है, इसलिए D option is the right answer. इस तरह के जो आंसर हो उसमें आप लोग खास तौर से ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप तो ये समझेंगे फर्स्ट सही है तो फर्स्ट ही में होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। फर्स्ट को उन्होंने देखिए डी में दिया है, ठीक है ना। तो आप ये देखिए कि पहले देख लें कौन सा राइट है, फर्स्ट राइट है। अब ये देखें फर्स्ट है किसमें, ए में है या बी में है या सी में है या डी में, तो उस अकॉर्डिंग आप लोग आंसर करें।
उत्पत्ति की दृष्टि से ऑनलाइन और शिक्षा शब्द हैं क्रमशः। देखिए तद्भव और आगत है, आगत और तत्सम है, तद्भव और तत्सम है, तत्सम और तद्भव है। तो आपका जो आंसर हो जाता है, यानी देखिए उत्पत्ति की दृष्टि से ऑनलाइन और शिक्षा शब्द है क्रमशः आगत और तत्सम, यानी उत्पत्ति की दृष्टि से ऑनलाइन आगत यानी अंग्रेजी से हिंदी में आया हुआ है और शिक्षा तत्सम शब्द है, तो इस अकॉर्डिंग आपका आगत और तत्सम हो जाता है। देखिए ऑनलाइन क्या हो जाता है तो आगत हो जाता है और शिक्षा हो जाता है आपका तत्सम हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। उपयो-, उपयोगिता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय क्रमशः है, तो उपसर्ग और प्रत्यय दोनों की बात यहाँ पे हो रही है और आप लोग अच्छे से जानते हैं कि उपसर्ग और प्रत्यय, उपसर्ग मतलब होता है आगे और प्रत्यय मतलब होता है पीछे। उपसर्ग मतलब होता है आगे और प्रत्यय मतलब प्रत्यय मतलब होता है पीछे। तो देख लेते हैं कि देखिए उपसर्ग क्या होता है आगे, तो उपयोगिता, तो उपयोगिता में उप आपका हो गया उपसर्ग और प्रत्यय मतलब पीछे, तो इसमें ता हो जाता है आपका प्रत्यय। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर है वो आपका सी हो जाता है, यानी उप और ता, तो C option is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन है, आज शिक्षा गरीबों की पहुंच से बाहर होती जा रही है, इसका कारण है गरीब आरक्षण का लाभ नहीं उठा पाते हैं, उपयुक्त व्यवस्था का सरकारीकरण हो गया है, बाजारीकरण के कारण शिक्षा महंगी हो गई है, गरीब अधिक गरीब होते जा रहे हैं। तो आपका जो आंसर हो जाता है यानी कि बाजारीकरण के कारण शिक्षा महंगी हो जाती है। देख लें आप जो आपका गद्यांश है, गद्यांश के अकॉर्डिंग आप लोग देख लें, फर्स्ट लाइन में है, आज शिक्षा के क्षेत्र में भी बाजारीकरण हो जाने के कारण शिक्षा महंगी और गरीबों की पहुंच से बाहर हो चुकी है। तो इसलिए आपका जो सिक्स नंबर का क्वेश्चन है उसका जो आंसर है वो देख लेते हैं, बाजारीकरण के कारण शिक्षा महंगी और महंगी हो गई है, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका सी ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है ऑनलाइन शिक्षा व्यवस्था का तात्पर्य घर बैठे इंटरनेट के माध्यम से शिक्षा या मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग आदि की शिक्षा या गरीब और साधनहीन लोगों के लिए शिक्षा या किसी भी प्रकार के शुल्क से मुक्त शिक्षा। तो ऑनलाइन शिक्षा व्यवस्था का तात्पर्य है घर बैठे इंटरनेट के माध्यम से शिक्षा, जैसे कि आप लोग प्राप्त कर रहे हैं उसी तरह से हो जाती है आपकी। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन है, भारत के लिए शुभ संकेत है शिक्षा का बाजारीकरण, हिंदी सीखने सिखाने की मांग बढ़ना, यह आपका हो जाता है निःशुल्क शिक्षा व्यवस्था और यह आपका हो जाता है ऑनलाइन शिक्षा। अब देखिए एट नंबर का आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर देख लेते हैं गद्यांश के अकॉर्डिंग, क्योंकि जो गद्यांश के अकॉर्डिंग ही आपको आंसर देने हैं, आपको अपनी तरफ से आंसर नहीं देने हैं। तो इसमें देखते हैं, देखिए सीखने सिखाने की मांग बढ़ी है या भारत के लिए विशेषकर हिंदी भाषा के लिए शुभ संकेत है। तो क्या, तो आपका जो एट नंबर का क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं। यानी कि देखिए भारत के लिए शुभ संकेत है तो हिंदी सीखने सिखाने की मांग बढ़ना, यानी कि बी ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों प्रश्न संख्या 9 से 15 तक के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चिन्हित कीजिए। जैसे हम अभी देखिए गद्यांश को पढ़कर उसके अकॉर्डिंग आंसर दे रहे थे, उसी तरह से अब इसको भी पढ़ना है, फिर इसके अकॉर्डिंग ही आंसर देने हैं। तो सबसे पहले चलिए पढ़ लेते हैं, गद्यांश को देख लेते हैं। हमारे व्यवहारिक अथवा वास्तविक जीवन में भी यही सिद्धांत काम करता है कि हम समाज अथवा लोगों को जो देते हैं वही हमारे पास लौटकर आता है। हम लोगों से प्यार करते हैं तो लोग भी हमें प्यार करते हैं, लेकिन यदि हम लोगों से घृणा करते हैं तो वो भी हमसे घृणा ही करेंगे। देखिए गद्यांश के अकॉर्डिंग तो ये बात बिल्कुल ही सही है और वैसे भी ये बात बहुत ही सही है, क्योंकि जब हमारे साथ कोई अच्छा करता है तो हम उसके साथ अच्छा करते हैं, लेकिन जब हमारे साथ कोई बुरा करता है तो हम भी तो उसके साथ बुरा करने लगते हैं ना। वैसे तो ये चीज़ गलत होती है, अगर कोई बुरा कर रहा है तो उसके साथ बुरा नहीं करना चाहिए, हमारी नैतिकता यही है। लेकिन यही देखा जाता है, इसलिए कहते हैं कि सभी के साथ अच्छा करो, क्योंकि वही चीज़ वापस आती है, हमें मिलती है। कहते नहीं है कि जो चीज़ आप उगाएंगे वही चीज़ आपको मिलेगी। अगर आप गुलाब का पौधा उगाएंगे तभी आपको गुलाब के पुष्प मिलेंगे, अन्यथा अगर आप बेल उगाएंगे और उसमें कांटों यानी गुलाब में भी कांटे होते हैं, ऐसा नहीं है। हर चीज़ में यह होता है कि ज़िंदगी जीने के लिए अगर हमको खुशी मिलती है तो उसमें थोड़ा सा गम ज़रूर होता है, लेकिन यहाँ पे खुशी और गम की बात नहीं हो रही है। यहाँ पे आप जो चीज़ उगाएंगे वही चीज़ आपको मिलेगी। ये नहीं है कि आप किसी के साथ बुरा करते जाएं और वो आपके साथ अच्छा करता जाए। और यहाँ तक कि ये भी है कि अगर हम अपने छोटों से अच्छा व्यवहार करेंगे तभी हमारे छोटे हमसे अच्छा व्यवहार करेंगे, अन्यथा आप बड़े भी हैं लेकिन आप छोटों के साथ व्यवहार बुरा कर रहे हैं और ये भी आशा रख रहे हैं कि ये हमसे छोटे हैं तो ये हमारी इज्जत करेंगे, हमारी रिस्पेक्ट करेंगे, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि आप जैसा बोएंगे वैसा ही काटेंगे।
तो गद्यांश में यही आपको बताया जा रहा है कि देखिए, हम लोगों से घृणा करते हैं तो वे भी हमसे घृणा करेंगे, इसमें संदेह नहीं है, क्योंकि इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि हम जैसा जिसके साथ करेंगे वैसा ही हमको पलटकर वैसा ही मिलता है। यदि हम सबके साथ सहयोग करते हैं अथवा ईमानदार बने रहते हैं तो दूसरे भी हमारे प्रति सहयोगात्मक और ईमानदार हो जाते हैं। इससे आकर्षण का नियम कहा जाता है। यह जैसा स्वभाव विकसित कर लेते हैं वैसे ही चीज़ें हमारी ओर आकर्षित होती हैं। अब देखिए, गंदगी मक्खी को आकर्षित करती है तो फूल तितली को आकर्षित करते हैं। यदि हम स्वयं को फूल जैसा सुंदर सुवासित मरसण व रंगीन आकर्षक सुंदर गुणों से युक्त बना लेंगे तो स्वाभाविक है कि समाज के सुंदर गुणी व्यक्ति हमारी ओर आकर्षित होंगे। यानी कहने का मतलब यहाँ पे क्या है कि हम अगर चाहें तो गंदगी बन सकते हैं जो मक्खी को आकर्षित करते हैं, और चाहें तो हम पुष्प यानी फूल बन सकते हैं तो तितली हमको यानी तितली आकर्षित होगी। तो कहने का मतलब यह है कि हम जैसे चाहें वैसे बन सकते हैं और स्वाभाविक यह है कि समाज के सुंदर गुणी व्यक्ति हमारी ओर आकर्षित होंगे। अगर हम अच्छे होंगे, हम पुष्प जैसे होंगे, तो जो पढ़े लिखे लोग हैं, विद्वान लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं समाज में, वो हमारी तरफ आकर्षित होंगे। अन्यथा क्या है, जैसे मक्खी जो गंदगी से आकर्षित होती है, ऐसे लोग हमसे आकर्षित होंगे, ठीक है ना। यदि हम जानते हैं कि हमारे संपर्क में केवल अच्छे लोग ही आए तो हमें स्वयं को उनके अनुरूप बनाना होगा और दुर्गुणों से नहीं सद्गुणों में अपने व्यवहार को व्यवस्थित व आदतों को अच्छा करना होगा, अपनी वाणी को कोमल व मधुर बनाना होगा। केवल मात्र बाहर से नहीं, मन की गहराइयों से स्वयं को सुंदर बनाना होगा। कैसे कि सिर्फ हम ऊपर से किसी से बात तो कर रहे हैं मिठास से, लेकिन क्या है, अंदर हमारे बहुत सी ज्वेलस भरी हुई है, यानी उस, उस शख्स से ईर्ष्या भरी हुई है कि किसी तरीके से ये फेल हो जाए, कोई भी वर्क कर रहा है उसमें ये पीछे हो जाए, ये किसी तरीके, क्योंकि आज का जो मनुष्य है ये क्या सोचता है, अगर कोई कामयाबी की तरफ जा रहा है तो किसी तरीके से सोचते हैं ये नीचे हो जाए, किसी तरीके से ये नाकामयाबी को हासिल कर ले, ये कामयाब ना बन पाए। और जब वो नाकामयाब हो जाता है तो लोग उसको ताने मारते हैं, लोग उसके पास बैठने तक के लिए नहीं राज़ी होते हैं, क्योंकि उसको उनको बैठना भी उसके पास नहीं अच्छा लगता है। यानी कि दोनों कंडीशन आपके पास हैं। अब फॉलो आप कौन सी कंडीशन करेंगे ये आप पे डिपेंड करता है कि आप लोगों में अच्छे बनना चाहते हैं, अपनी तरक्की करना चाहते हैं, या लोगों की बातें सुनकर आप पीछे हटकर, तब तो कोई भी आपको पूछेगा नहीं, ठीक है ना।
तो गद्यांश में यही बताया जा रहा है। यदि हम बाहरी रूप स्वरूप यानी स्वरूप से नहीं वरन मन से सुंदर बन पाते हैं तो विचार और क्रम यानी कर्म स्वयं सुंदर हो जाएंगे। जीवन रूपी सितार ठीक बजने लगेगा। जीवन के प्रति सत्यम शिवम और सुंदर का आकर्षण बढ़ने लगेगा। देखिए हम लोगों ने गद्यांश को पढ़ा, अब इसके अकॉर्डिंग आंसर यानी क्वेश्चन से आंसर की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन है, अनुच्छेद के निम्नलिखित वाक्य को चार भागों में बांटा गया है, जिनमें एक भाग में अशुद्धि है, उस भाग को पहचानिए। तो केवल मात्र बाहर से नहीं, सेकंड है मन की गहराइयों से स्वयं को सुंदर, थर्ड है स्वयं को सुंदर और फोर है बनाना होगा। तो इसमें हम सबसे पहले देख लेते हैं फर्स्ट, केवल मात्र, यानी देखिए केवल आप बोलें या आप मात्र बोले, बात एक ही है। आप इनमें से कोई एक चीज़ को चुन सकते हैं, ना कि आप दोनों चीज़ों को चुन सकते हैं, यानी कि ये दोनों जो आपके वाक्य हैं इनको चुन सकते हैं, क्योंकि केवल का मतलब भी सिर्फ होता है और मात्र का मतलब भी सिर्फ होता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। और देख लेते हैं फर्स्ट ऑप्शन आपका जो है वो कौन सा है, तो वो आपका डी है। तो आपका D option is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन है, अपने व्यवहार को व्यवस्थित और आदर्शों को अच्छा करने से क्या होगा? अच्छे लोग ही हमारे संपर्क में आएंगे, वाणी कोमल और मधुर हो जाएगी, दुर्गुण सद्गुणों में बदल जाएंगे और जीवन सुखी और संपन्न हो जाएगा। तो इसमें हम देख लेते हैं कि अच्छे लोग ही हमारे संपर्क में आएंगे, यानी अपने व्यवहार को व्यवस्थित और आदर्शों को अच्छा करने से क्या होगा कि जो अच्छे लोग हैं वो हमारे संपर्क में आएंगे। जिस तरह से क्या था, जिस तरह से पुष्प के पास तितली आती है, और अगर हम गंदे बनेंगे यानी कि हमारा व्यवहार अच्छा नहीं होगा, हमारी वाणी अच्छी नहीं होगी, तो हम कैसे होंगे, गंदगी के समान होंगे, जो मक्खी को आकर्षित करती है, यानी बुरे लोगों को आकर्षित करती है, ठीक है ना। तो अपने व्यवहार को व्यवस्थित और आदर्शों को अच्छा करने के लिए लोग ही हमारे संपर्क में आएंगे। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। आज की सीरीज का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी तरफ चलते हैं। हमारे व्यवहार और कार्य स्वयं ठीक हो जाएंगे यदि हम सुखी जीवन व्यतीत करें, सबसे अच्छा व्यवहार करें, बाहर से ही नहीं भीतर से भी अच्छे बने। अब देखिए गद्यांश में क्या बताया गया है कि हम बाहर से ही नहीं भीतर से भी अच्छे बने, हमारे व्यवहार और कार्य स्वयं ठीक हो जाएंगे। तो इस अकॉर्डिंग आपका सी ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी कि हम बाहर से ही नहीं भीतर से भी अच्छे बने, किसी से जेलस ना रखें। अगर कोई कामयाबी की तरफ जा रहा है तो उसको रोके नहीं, उसको आगे बढ़ने दें, उसका हौसला अफजाई करें, ना कि क्या करें उसको और ज़्यादा जैसे कि कहते नहीं है, बहुत लोग कहते हैं अरे ये CTET का एग्ज़ाम देके क्या करोगे, क्या जॉब इतनी जल्दी मिल जाएगी। बहुत लोग ऐसे हैं जो CTET का एग्ज़ाम किए बैठे हैं, दिए बैठे हैं, उनका कुछ भी नहीं हो रहा है, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। इस तरह के अराजक तत्व तो हमारे आसपास होते हैं और हैं जो हम लोगों को क्या करते हैं, जो सभी लोगों के साथ ऐसा होता है, जो सभी लोगों का जो एक विश्वास होता है कि हम CTET का एग्ज़ाम देंगे, फिर यूपीटेट का एग्ज़ाम देंगे, इसमें हो जाएगा, नहीं होगा तो सुपर टेट में होगा, हम इतनी अच्छी से तैयारी करेंगे। लेकिन वो लोग क्या करते हैं, जो हमारे हौसले होते हैं उनको आगे बढ़ाने के बजाय उल्टे क्या करते हैं, वो हमें पीछे की तरफ खींचते हैं और हम लोग क्या करते हैं, उन्हीं की बात मानकर और अपने आप को गंदगी के समान बना लेते हैं जिनको मक्खी आकर्षित करती हैं। ठीक है ना। चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, लेखक द्वारा आकर्षण का नियम किसे कहा जाता है? फूल गुणवानों को आकर्षित करते हैं, अच्छा बुरा स्वभाव वैसे ही लोगों को आकर्षित करता है, गंदगी मक्खियों को आकर्षित करती है, चुंबक लोहे को आकर्षित करती है। तो क्या है, लेखक द्वारा आकर्षण का नियम किसे कहा गया है? तो इसमें हम देख लेते हैं, इसमें अच्छा बुरा स्वभाव वैसे ही लोगों को आकर्षित करता है, जैसा स्वभाव होता है वैसे ही लोगों को आकर्षित करता है। यानी कि लेखक द्वारा आकर्षण का नियम को कहा गया अच्छा बुरा स्वभाव वैसे ही लोगों को आकर्षित करता है। उसके बाद क्वेश्चन है, फूल के लिए कौन सा विशेषण उपयुक्त है? रंगीन, मृषण, आकर्षित या सुवासित। तो इसमें आपका हो जाता है कि फूल के लिए आकर्षित विशेषण उपयुक्त है, जबकि रंगीन, मृषण तथा सुवासित उपयुक्त है। तो इसलिए आपका जो सी ऑप्शन यानी कि आकर्षित हो जाता है वो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित शब्द यानी निम्नलिखित शब्द युग्म युग्मों से उस युग्म को पहचानिए जो शेष से भिन्न है। सद्गुण दुर्गुण, आकर्षण विकर्षण, सुंदर असुंदर, रूप स्वरूप। तो इसमें देख लेते हैं, इसमें देखिए जो सद्गुण दुर्गुण है और आकर्षण विकर्षण है और सुंदर असुंदर है, ये एक दूसरे के क्या है, ये जो आपके युग्म है ये विलोम शब्द हैं। क्या है, ये उल्टे हैं, आपके अपोजिट है, लेकिन रूप स्वरूप नहीं है। अब रूप स्वरूप का क्या होगा, रूप का विलोम क्या हो जाता है, कुरूप हो जाता है। रूप का विलोम क्या हो जाता है, कुरूप हो जाता है, ना कि स्वरूप। और अरूप भी हो जाता है, कुरूप और अरूप हो जाता है, ठीक है ना। इस अकॉर्डिंग आपका जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, फूल और तितली का उदाहरण देकर लेखक सिद्ध करना चाहता है कि हमें जीवन को तितली जैसा बनाना चाहिए। भले लोगों को फूल और तितलियां प्रिय होते हैं, गुणी जनों को गुणवान ही आकर्षित करते हैं, तितली फूलों की ओर आकर्षित होती है। तो इसमें देखिए आपका जो आंसर हो जाता है कि गुणी जनों को गुणवान ही आकर्षित करते हैं।
इसलिए आपका सी ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न संख्या 16 से 30 तक की जो प्रश्न संख्या है उनमें उनके जो प्रश्नों का उत्तर है सर्वाधिक उपयुक्त यानी सही विकल्प का चुनाव करके दीजिए। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है यानी कि 16 नंबर क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा आकलन में सर्वाधिक प्रभावी प्रश्न है। बादलों के घिराने पर कवि किसान को उठने के लिए क्यों कहता है? जब हरा खेत लहराएगा तो क्या होगा? तुम भी अपने ढंग से तनिक शब्द का इस्तेमाल करते हुए पांच वाक्य बनाओ। या रूप बदलकर बादल किसान के कौन कौन से सपनों को साकार करेगा। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है वह तुम भी अपने ढंग से तनिक शब्द का इस्तेमाल करते हुए पांच शब्द बनाओ, ये आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन है, अपनी मातृभाषा में किसान पर लिखी गई कविता को अपने मित्रों व शिक्षक को सुनाओ। हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक में यह प्रश्न कक्षा में बच्चों को गीत गाने का अवसर देती है, कक्षा में बहुभाषिक संदर्भ को पोषित करता है, कक्षा में समय के सदुपयोग का उत्कृष्ट उदाहरण है, कक्षा में मनोरंजन का साधन है। तो आपका जो ये आंसर हो जाएगा यानी कि कक्षा के बहुभाषिक संदर्भ को पोषित करता है, तो आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा प्रयोग का आकलन करने में सबसे कम प्रभावी। यहाँ पे देखिए सबसे कम प्रभावी की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। अवलोकन, बातचीत, जांच सूची या पोर्टफोलियो। तो जो सबसे कम प्रभावी है तो अवलोकन तो आपका प्रभावी है, बातचीत भी प्रभावी है और पोर्टफोलियो भी प्रभावी, लेकिन जो जांच सूची है वो आपकी कम प्रभावी हो जाती है। क्या हो जाती है? कम प्रभावी हो जाती है, इसलिए आपका C option is the right answer. उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, राधिका सातवीं कक्षा में पढ़ाती है, यह बच्चों को नाम संबंधी कुछ उदाहरण देती है, फिर संज्ञा के बारे में समझाती है। राधिका द्वारा प्रयुक्त विधि है आगमन विधि, सूत्र विधि, भाषा संसर्ग विधि या निगमन विधि। अब देखिए इसमें क्या हो रहा है कि राधिका अध्यापिका जी हैं, ठीक है, वे क्या कर रही हैं, सातवीं कक्षा में पढ़ाती हैं और बच्चों से क्या करती हैं, सबसे पहले कुछ उदाहरण देती हैं। क्या करती हैं कि कुछ उदाहरण देती हैं, उसके बाद संज्ञा यानी नियम बताती हैं। पहले उदाहरण देती हैं, बाद में संज्ञा के बारे में समझाती हैं। तो जिसमें उदाहरण पहले दिया जाए और उसके बाद संज्ञा समझाई जाए यानी नियम बताए जाए तो क्या हो जाता है, तो वो आपका आगमन विधि हो जाता है। यानी जो राधिका नाम की अध्यापिका हैं वे सातवीं कक्षा में पढ़ाती हैं और बच्चों को नाम संबंधी कुछ उदाहरण देती हैं, फिर संज्ञा के बारे में समझाती हैं। तो क्या हुआ, राधिका द्वारा जो ये प्रयुक्त विधि है वो आगमन विधि हो जाती है, यानी कि आपका ए ऑप्शन राइट हो जाता है।
देखिए आप लोग समझ लें इसको एक बार फिर से, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं और ये इसमें नहीं, आपके आपका ईवीएस में भी आ जाता है और आपका देखिए सीडीपी में भी आ जाता है, आगमन निगमन विधि। तो इस तरह से आप लोगों को ये चीज़ें बहुत अच्छे से ध्यान रखनी होगी, क्योंकि देखिए जिसमें पहले उदाहरण होता है और बाद में नियम होता है वो क्या होता है, वो आगमन विधि होता है। तो छठऊ से उदाहरण और आ से आगमन, आप लोग ध्यान दीजिएगा, छठऊ से उदाहरण और आ से आगमन मैच करता है ना, छठऊ और आ। तो इस तरीके देखिए ट्रिक इसी तरह से होती है कि चीज़ें समझ में आ जाए। आप ट्रिक इसीलिए बनाई जाती है कि चीज़ें समझ में आए और चीज़ें याद रहें, ठीक है ना। तो छठऊ से हो गया उदाहरण, यानी पहले उदाहरण और फिर नियम, तो आपका आगमन विधि हो जाता है। और अगर पहले नियम और फिर उदाहरण, अब देखिए पहले नियम, पहले नियम अगर बताया जाए, क्योंकि पहले अगर आपको संज्ञा बता दी जाती उसके बाद उदाहरण दिया जाता, तो नियम, नियम यानी निगमन, नियम यानी निगमन। देखिए आपका ट्रिक कितना अच्छा बन गया कि अगर नियम है तो निगमन है और अगर उदाहरण है तो आगमन है। छोटऊ से उदाहरण और आ से आगमन। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और अब आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। एक बार से फिर रिपीट करती हूँ, आ से आगमन हो जाता है, छोटऊ से उदाहरण पहले हो जाता है। नियम अगर निगमन विधि में है, नियम पहले होता है उसके बाद उदाहरण होता है, तो ना से नियम हो जाता है और ना से निगमन हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, आठवीं कक्षा में पढ़ाने वाले अली अक्सर बच्चों के गलत शब्दों के नीचे शब्द का ठीक रूप लिखकर दोनों में अंतर करने के लिए कहते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य है शब्दों को सही वर्तनी की जानकारी देना, अवलोकन द्वारा सही वर्तनी की ओर ध्यान आकृष्ट करना या आकलन को लचीला सुविधापूर्ण बनाना या बच्चों को उनकी गलती का अनुभव कराना। तो आपका जो 20 नंबर का क्वेश्चन है, इसका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है अवलोकन द्वारा सही वर्तनी और ध्यान आकृष्ट करना। अब इसमें देख लेते हैं ये सही और ये गलत क्यों है। देखिए शब्दों की सही वर्तनी की जानकारी तो ऐसा नहीं है, आकलनों को लचीला और सुविधापूर्ण बनाना और बच्चों को उनकी गलती का अनुभव कराना। तो इसमें क्या क्वेश्चन कर रहे हैं कि आठवीं कक्षा में पढ़ाने वाले अली नाम के अध्यापक हैं, गलत शब्दों के नीचे शब्द का ठीक रूप लिखकर दोनों में अंतर करने लिए कहते हैं। तो इसका मुख्य उद्देश्य है अवलोकन द्वारा सही वर्तनी की ओर ध्यान आकृष्ट करना, बच्चों की उनकी गलती का अनुभव कराना, क्योंकि बच्चों को गलती का अनुभव नहीं कराना है, बच्चों को तो हमें सिखाना है। अब उनसे हम बार बार ये कहेंगे कि तुमने ये गलत किया है, ये गलत किया है, इससे कुछ भी नहीं बनेगा, क्योंकि इसमें बच्चे का क्या लाभ है। इसमें तो बच्चा और क्या होगा, डिप्रेस्ड हो जाएगा, डिप्रेशन में जाएगा कि हमसे ये गलती हुई, अब हम इसको कैसे सही करें। लेकिन जब बच्चे से गलती हुई और आप समझ गए कि बच्चे से गलती हुई और आप बच्चों को उसको सही करने की सलाह देंगे, ना कि खुद सही करेंगे, क्योंकि बच्चा क्या है, बच्चा खुद करके सीखे अच्छे परिवेश में, ना कि आप उसको, आप तो देखिए एक पहाड़ हो, एक ढांचा हो, क्या हो कि आप उसको दिशा निर्देश, मतलब आप मार्गदर्शक हो, आप उसे निर्देश निर्देश नहीं, आप दिशा आप बता रहे हो, ना कि आप उसको जैसे कि कोई क्वेश्चन पूछे तो आप उसका तुरंत आंसर दे दो, ये भी नहीं सही है। आप उसको क्या करो कि डांट के बिठा दो, ये भी नहीं सही है। आपको तो बीच में चलना है। बीच का मतलब यह है अगर कोई परेशानी दिक्कत बच्चों को आती है तो आप उसका सलूशन उसको जैसे बताओ कि जैसे अगर कोई क्वेश्चन बच्चा कर रहा है, मान लीजिए मैथ का क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, तो अगर वो एक स्टेप उसने कर लिया, दूसरा स्टेप वो भूल गया है, तो आप उसको बताओ, पहले स्टेप से जोड़ के आप चीज़ें बताओ कि आपने ऐसा ऐसा किया, अब इसके बाद इस तरह से आप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जब बच्चा स्वयं करके सीखेगा तो क्या होगा, चीज़ें उसके समझ में आएंगी और वो उसके लिए वो चीज़ हमेशा के लिए उसके माइंड में बैठ जाती है कि हाँ ये चीज़ ऐसे थी, ये अगर हम इस तरह से करेंगे तो ये गलत हो जाएगा और इस तरह से करेंगे तो सही हो जाएगा। तो इसलिए अवलोकन द्वारा सही वर्तनी की ओर ध्यान आकृष्ट करना आपका बी ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की लिखित अभिव्यक्ति का विकास करने में सबसे कम सहायक है। अपने बचपन की कोई ऐसी घटना लिखो जब शरारत करने पर डांट पड़ी हो। अगर तुम्हारे घर के किसी कोने में चिड़िया अपना घोंसला बना ले तो तुम क्या करोगे। नादान दोस्त कहानी का अंत परिवर्तन करते हुए कहानी को अपने शब्दों में लिखो या कविता की अधूरी पंक्तियों को देखकर पूरा करो। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या, जो सबसे कम प्रभावी है उसकी बात हो रही है, तो जो सबसे कम प्रभावी है आपका डी ऑप्शन हो जाता है, यानी कि कविता की अधूरी पंक्तियों को देखकर पूरा करना। और आपका जो आ, सही मतलब ये होता है कि यहाँ पे जो सबसे कम प्रभावी है वही आपका आंसर होगा, लेकिन जो प्रभावी है उनको भी समझ लेते हैं कि अपने बचपन की कोई ऐसी घटना लिखो जब शरारत करने पर डांट पड़ी हो। तो इसमें क्या हुआ, इसमें बच्चे की जो तर्क शक्ति है उसका उसके बारे में देखा जा रहा है कि बच्चा बच्चे को कितनी चीज़ें याद है या उसके बचपन में जो इस तरह की घटनाएं हुई हैं उसको याद है, या अगर तुम्हारे घर में किसी कोने में चिड़िया अपना घोंसला बना ले तो तुम क्या करोगे। अब देखिए ये भी आपने उसको बच्चे को माइंड को उसको उसके माइंड को चेक किया, तो ये भी आपका क्या हो जाता है, प्रभावी हो जाता है। और नादान दोस्त कहानी का अंत परिवर्तित करते हुए कहानी को अपने शब्दों में लिखो, और जहाँ पर अपने शब्दों में लिखने की बात हो, बच्चा स्वयं क्रिया करके सीख रहा हो और अपने अनुभवों को लिख रहा हो, अपने शब्दों में लिख रहा हो, तो वो बेस्ट आंसर होता है। लेकिन यहाँ पे क्या देखना है, यहाँ पर नेगेटिव कि जो सबसे कम प्रभावी है, तो ये आपका कम प्रभावी यानी कि डी ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि बच्चे में पढ़ने लिखने की कुशलता के विकास में सर्वाधिक सहायक है श्रुतलेख का कार्य, कहानी पढ़कर सवाल बनाना, प्रदूषण पर निबंध लिखना या सुलेख का कार्य करना। तो कहानी पढ़कर सवाल बनाना ये क्या हो जाता है, ये आपका सबसे सही आंसर हो जाता है, क्योंकि कहानी पढ़कर उसके बाद सवाल बनाए जाएं तो बच्चों में सर्वाधिक सहायक है। और श्रुतलेख का कार्य, प्रदूषण पर निबंध लिखना, सुलेख का कार्य, ये आपका सेकंड में आ जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कक्षा का बहुभाषिक संदर्भ मांग करता है कि बच्चों की मातृभाषा को ही पढ़ाया जाए, को ही पढ़ाया जाए। अब देखिए यहाँ पे ये तो नहीं है, मतलब मातृभाषा को आ, क्या करना है कि मातृभाषा को रिस्पेक्ट देनी है, मातृभाषा में बच्चों को सिखाना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ मातृभाषा में ही सिखानी है, और भी बच्चों को भाषाएं सिखानी है, तो इसलिए आपका ये गलत हो जाता है। बच्चों को चार चार भाषाएं पढ़ाई जाएं ये भी नहीं है, बच्चों का भाषा आकलन बिल्कुल ना हो। अब यहाँ पे बिल्कुल ना हो तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। उसलिए इसके बाद है बच्चों की मातृभाषा को कक्षा में स्थान दिया जाए। जी हाँ, कि बच्चों की मातृभाषा को कक्षा में स्थान दिया जाए, ये आंसर राइट हो जाता है, क्योंकि बच्चा क्या है अपने घर से मातृभाषा ही लेकर आए। अगर बच्चे की मातृभाषा को आप स्थान नहीं देंगे तो बच्चा सीखने में हिचकिचाहट अनुभव करेगा और उसको जब मातृभाषा आती नहीं है तो नए माहौल में जाएगा। और आपने कह दिया वो लेके आया मातृभाषा और आपने उससे कह दिया आप इंग्लिश पढ़ो, आप मैथ पढ़ो, तो उसको अभी जब इस चीज़ का ज्ञान नहीं है तो वो कैसे पढ़ेगा। ये सब चीज़ें तो आप बाद में इसको सिखाएंगे ना, पहले तो आप उसके मातृभाषा को आप स्थान देंगे। तो ये आपका जो आंसर है वो राइट हो जाता है। उसके बाद उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य हिंदी के व्याकरणिक बिंदुओं को कंठस्थ कराना। देखिए जहाँ पे कंठस्थ की बात हो आप देखिए इसको गलत कर दें। और यहाँ पे क्या पूछा गया है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, तो उद्देश्य है ये देखना है। तो हिंदी भाषा के विविध स्वरूपों की जानकारी देना, हिंदी भाषा में अनुदित सामग्री को पढ़ाना और बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास। तो हिंदी भाषा के विविध स्वरूपों की जानकारी देना, यानी उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य हिंदी भाषा के विविध स्वरूपों की जानकारी देना है, यानी कि बी ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर मुहावरे और लोकोक्तियों के शिक्षण के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। उसके अर्थ जाना, उसका क्रम याद करना, संदर्भानुसार उसका प्रयोग करना या उनकी परिभाषा याद करना। अब देखिए क्या है, उच्च प्राथमिक स्तर पर मुहावरे और लोकोक्तियों के शिक्षण के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो उसके अर्थ जानना, या क्रम से याद करना, ये तो आपका देखते ही गलत हो गया। उसकी परिभाषा याद करना, ये भी आपका गलत हो गया। अब बच्चे आपके दो, इसमें से आपको देखना है उनके अर्थ जानना या संदर्भानुसार उनका प्रयोग करना। अब जहाँ पे प्रयोग की बात आ जाए तो वही आपका आंसर राइट हो जाता है, यानी कि आपका C option is the right answer. उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कक्षा के बहुभाषिक और बहुसांस्कृतिक संदर्भों के प्रति संवेदनशीलता का विकास करना हिंदी भाषा शिक्षण के प्रति अरुचि का कारण है। हिंदी भाषा शिक्षण में जटिल समस्या, हिंदी भाषा शिक्षण का एक मुख्य उद्देश्य है, भाषा नीति की जटिल समस्या है। तो इसमें हिंदी भाषा शिक्षण का एक मुख्य उद्देश्य क्या है? तो हिंदी भाषा शिक्षण का एक मुख्य उद्देश्य है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्यपुस्तक में दिए गए विभिन्न साहित्यिक विधाओं के पाठ बच्चों को हिंदी भाषा के प्रसिद्ध रचनाकारों से परिचित कराते हैं, हिंदी भाषा में साहित्य सृजन के लिए प्रेरित करते हैं। सभी दशा यानी दशा दर्शाएं सभी विकल्प हिंदी भाषा के विभिन्न रंगतों से परिचित कराते हैं। तो इसमें आंसर देख लेते हैं, दर्शाएं सभी विकल्प, यानी उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्यपुस्तक में दिए गए विभिन्न साहित्यिक विधाओं में पाठ बच्चों को, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा कि दर्शाएं सभी विकल्प। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, यहाँ पे देखना है उद्देश्य नहीं है, नेगेटिव हमें देखना है। निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील इस्तेमाल करना या आपका भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध के लिए हिंदी भाषा का व्याकरण कंठस्थ कराना। जहाँ पे देखिए कंठस्थ की बात हो आप उसको देख के ही कट कर दें, और यहाँ पे आपका नेगेटिव पूछा जा रहा है, यानी कि नेगेटिव का भाई आपका नेगेटिव हो जाता है, इसलिए यहाँ पे कंठस्थ की बात हो गई, याद कराने की बात हो गई। बच्चों को हमें याद नहीं कराना, कंठस्थ नहीं कराना, इस तरह का जहाँ पे भी आपका वाक्य आ जाता है वो आपका गलत हो जाता है, इसलिए आपका ये बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाता है, क्योंकि जब इसमें नेगेटिव पूछा गया तो जो नेगेटिव है वही राइट है। उसके बाद क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने में सबसे कम सहायक है। यहाँ पे भी देखिए कम सहायक की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा इस तरह के जो क्वेश्चन है उनको बहुत ही अच्छे से देख के तभी दीजिएगा समझकर, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जो पॉजिटिव होते हैं कि प्रभावी हैं या सीखने के में सहायक है, इस तरह समझकर कम पर ध्यान ना देकर, नहीं पर ध्यान ना देकर जो पॉजिटिव होता है वो लगा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे जब नेगेटिव पूछा जा रहा है तो नेगेटिव जब आप लगाएंगे तभी वो आपका राइट होगा। तो पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग, संचार माध्यमों का प्रयोग, अन्य विषयों की कक्षाओं में भाषा पर ध्यान देना, समृद्ध भाषा परिवेश की उपलब्धता। अब देखिए जहाँ पे भाषा परिवेश आ जाए ये तो आपका बहुत ही अच्छा आंसर हो जाता है। अन्य विषय कक्षा में भाषा पर ध्यान देना, तो ये भी आपका सही आंसर हो जाता है। उसके बाद संचार माध्यमों का प्रयोग, तो जी हाँ, बच्चे इससे भी बहुत अच्छे से सीखते हैं। लेकिन पूछा क्या गया है उस पर पहले ध्यान दें कि कम सहायक है तो पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग, ये आपका राइट आंसर हो जाता है। यानी उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने में सबसे कम सहायक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग हो जाता है। आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए साहित्य का चयन करते समय आप किस बात का सर्वाधिक ध्यान रखेंगे? रचनाओं की लंबाई, बच्चों का स्तर और रुचि, सरल भाषा, रचनाकार की प्रसिद्धि। तो इसमें क्या है, सबसे पहले अगर हम ध्यान देंगे किसी चीज़ पर तो किस पर ध्यान देंगे? बच्चों का स्तर और रुचि, क्योंकि हमें बच्चों का स्तर देखना है, उसके बाद रुचि देखनी है और उसके बाद ही बच्चों को हमें क्या करना है, हमें शिक्षा देनी है। क्योंकि बच्चों की रुचि नहीं आ रही है, आप गए, अध्यापक जी हैं, कक्षा में गए, किताब खोल के बैठ गए, बच्चों से बता दिया ये चीज़ पढ़ लो, या बच्चों को वो चीज़ पढ़ा दी, वो रटा दी, लेकिन नहीं है। ये देखना है कि बच्चों को रुचि कैसे आ रही है, उस तरह से हमें बच्चों को शिक्षा देनी है और बच्चों का स्तर क्या है ये भी हमें ध्यान में रखकर तभी हमें शिक्षा देनी है, ठीक है ना। तो ये हमारा सर्वाधिक ध्यान, हम इस पे सर्वाधिक ध्यान देंगे, यानी कि बच्चों का स्तर और रुचि पर। तो फ्रेंड्स आज यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी खास टॉपिक को लेकर जो आप लोगों के लिए, आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होगा। सो फ्रेंड्स तब तक बाय बाय, थैंक यू।